om shanti. तो आज हम सुनते हैं चार मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर की मुरली से अव्यक्त बाप दादा के महावाक्य। तो इस मुरली में बाबा ने विशेष तीन बातों पर समझानी दी है। सबसे पहले बाबा ने होली का एक मुख्य अर्थ समझाया कि होली का अर्थ क्या है, और दूसरा सर्विस की मुख्य युक्ति कौन सी है, और तीसरा सर्विस करते समय किस बात का विशेष ख्याल रखना है। तो पहली बात है, बाबा ने होली का अर्थ समझाया। तो बाबा के महावाक्य सुनते हैं। बाबा कहते होली का अर्थ याद रखना है। होली माना जो कुछ हुआ वह हो गया, हो लिया। जो सीन हुई होली अर्थात बीत चुकी। वर्तमान समय जो पॉइंट ध्यान में रखनी है वह है ये होली की, अर्थात ड्रामा के ढाल की। होली माना जो बात ड्रामा में बीत गई सो बीत गई। तो ये ड्रामा के ढाल को सदा याद रखना है। तो बाबा कहते जब ऐसे मजबूत होंगे तब वह रंग भी पक्का लग सकेगा। अगर होली का अर्थ जीवन में नहीं लाएंगे तो रंग कच्चा हो जाता है। पक्का रंग रंगने के लिए हर वक्त सोचो, क्या सोचो? होली, जो बीता हो ही गया। तो ऐसे होली मना रहे हो व कभी-कभी ड्रामा की सीन देखकर कुछ मंथन चलता है। बाबा कहते ज्ञान का मंथन दूसरी बात है, लेकिन ड्रामा की सीन पर मंथन करना क्यों, क्या, कैसे, ये किस चीज़ का मंथन है? देही को जब मंथन किया जाता है तब मक्खन निकलता है। अगर पानी को मंथन करेंगे तो क्या निकलेगा? कुछ भी नहीं। रिजल्ट में यही होगा, एक तो थकावट, दूसरा टाइम वेस्ट। इसलिए ये हुआ पानी का मंथन। माना ड्रामा की कोई भी सीन है उसको देख करके अगर ये संकल्प चलते हैं क्यों, क्या, कैसे, तो बाबा कहते ये तो जैसे हो गया पानी का मंथन। ऐसा मंथन करने के बजाय ज्ञान का मंथन करना है। तो बाबा कहते जितना ज्ञान का मंथन करते जाएंगे उतना ही रंग भी पक्का लगता जाएगा। और दूसरी बात कि सर्विस की मुख्य युक्ति कौन सी है, तो बाबा के महावाक्य सुनते हैं कि साकार रूप में लास्ट दिनों में सर्विस की मुख्य युक्ति कौन सी सुनाई थी।
घेराव डालना। कौन सी युक्ति है? घेराव डालना। डबल घेराव डालना है। एक तो वाणी द्वारा सर्विस का, दूसरा अव्यक्ति आकर्षण का, माना अव्यक्त आकर्षण, उसका घेराव। वाणी का तो घेराव डालना ही है, लेकिन रूहानियत का घेराव भी डालना है। ये ऐसा घेराव डालना है जो ना खुद उससे निकल सकें, ना दूसरे निकल सकें। तो बाबा कहते घेराव डालने का ढंग अभी तक प्रैक्टिकल में दिखाया नहीं है। म्यूज़ियम बनाना तो सहज है, म्यूज़ियम बनाना ये कोई घेराव डालना नहीं है, लेकिन अपने अव्यक्ति आकर्षण से, माना रूहानियत से उन्हों को घायल करना, ये है घेराव डालना। वह अभी चल रहा है, अभी सर्विस का समय भी ज़्यादा नहीं मिलेगा। बाबा कहते ऐसा समय आएगा सेवा करने का समय ज़्यादा नहीं मिलेगा, समस्याएं ऐसी खड़ी हो जाएंगी जो आपके सर्विस में भी बाधा पड़ने की संभावना होगी। इसलिए जो समय मिल रहा है उसमें जिसको जितनी सर्विस करनी है वह अधिक से अधिक कर ले, नहीं तो बाबा कहते सर्विस का समय भी होली होली हो जाएगा, यानी बीत जाएगा। इसलिए अब अपने को आपे ही ज़्यादा में ज़्यादा सर्विस के बंधन में बांधना चाहिए, क्योंकि बाबा कहते समय तो निकलता जा रहा है, ये समय फिर सेवा करने का नहीं मिलेगा। इसलिए जितना ज़्यादा हो सके अपने को आपे ही ज़्यादा में ज़्यादा सर्विस के बंधन में बांधना चाहिए। इस एक बंधन से ही अनेक बंधन मिट जाते हैं। अपने को खुद ईश्वरीय सेवा में लगाना चाहिए, औरों के कहने से नहीं। कई बार आत्माएं अपने आप सेवा करने की हिम्मत नहीं रखती हैं, कोई कहे तो कर देते हैं। तो बाबा कहते ऐसी स्थिति ना हो, खुद ही अपने आप को सेवा के लिए ऑफर करना चाहिए, क्योंकि औरों के कहने पर करेंगे तो बाबा ने उसके बारे में बताया कि औरों के कहने से क्या होगा, आधा फल मिलेगा। क्योंकि जिसने कहा अर्थात प्रेरणा दी, उसकी भाईवारी हो जाती है, माना उसकी पार्टनरशिप हो जाती है। दुकान में अगर दो भाईवार माना साझेदार हैं, पार्टनर हैं, तो बंटवारा हो जाता है ना, और अगर एक है तो वह मालिक होके रहता है। इसलिए अगर किसी के कहने से करते हैं तो उस कार्य में भाईवारी हो जाती है, माना पार्टनरशिप हो जाती है।
और स्वयं ही अगर मालिक बन के करते हैं तो सारी मिल्कियत के अधिकारी बन जाते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं हरेक को मालिक बनकर करना है। माना सेवाएं जो भी करनी है अपने आप खुद अंदर से प्रेरणा आनी चाहिए सेवा के लिए, खुद अपने आप को ऑफर करना चाहिए सेवा के लिए, क्योंकि जितना करेंगे उतना फिर फल मिलेगा। नहीं तो बाबा कहते औरों के कहने पर करोगे तो आधा फल मिलेगा। और साथ ही साथ बाबा ने कहा जितना सर्विस के बंधन में अपने आप को बांधते जाएंगे उतना अनेक बंधन मिट जाएंगे। माना सर्विस के बंधन से अन्य दूसरे बंधन मिट जाते हैं। और तीसरी बात कि सेवा करते समय किस विशेष बात पर अटेंशन देना है। तो बाबा कहते मालिकपन के साथ साथ बालकपन भी पूरा होना चाहिए। ये तो बाबा ने अभी कहा कि सेवा मालिक बन के करो, लेकिन बाबा ने साथ में ये भी कहा कि बालकपन भी पूरा होना चाहिए। लेकिन कई बच्चे क्या करते हैं, कहाँ कहाँ मालिक बनकर खड़े हो जाते हैं और कहाँ फिर बालक होकर छोड़ देते हैं। तो बाबा कहते ना छोड़ना है ना पकड़ना है। कितना अच्छा तरीका बाबा ने बताया, ना छोड़ना है ना पकड़ना है। पकड़ना अर्थात जिद से नहीं पकड़ना है। कोई चीज़ को अगर बहुत ज़ोर से पकड़ा जाता है तो उस चीज़ का रूप बदल जाता है ना। फूल को ज़ोर से पकड़ो तो क्या हाल होगा। पकड़ना तो है, लेकिन कहाँ तक कैसे पकड़ना है ये भी समझना है। फिर या तो बाबा कहते पकड़ते अटक जाते हैं, व छोड़ते हैं तो छूट जाते हैं। तो बाबा क्या समझा रहे हैं कि जब भी कोई सेवाएं करते हैं तो किसी भी बात को इतना भी नहीं पकड़ना है और ना ही छोड़ना है। माना ना इतना मालिक बन जाना है कि अब मैंने जो कहा वही हो, मेरी ही चले, और ना ही इतना बालक बन जाना है कि साइड में हो जाएं कि अब हम कर ही नहीं सकते, हम सबके साथ चल ही नहीं सकते, हमसे अब नहीं होता, अपने आप को साइड में भी नहीं करना है। तो बाबा कहते दोनों ही समान रहें, मालिकपन और बालकपन दोनों ही समान रहें, ये पुरुषार्थ करना है। जो मालिक और बालक दोनों रीति से चलने वाला होगा उनकी मुख्य परख ये होगी। देखो बाबा ने उसकी परख भी बताई, हम अपने आप को चेक भी कर सकते हैं कि अगर हम मालिक और बालकपन का पूरा ही बैलेंस रख के चलते हैं तो परख क्या होगी। तो बाबा ने कहा एक तो निर्माणता, निर्माणता होगी, उसके साथ निरहंकारी।
निर्माण और साथ साथ प्रेम स्वरूप। तो ये चारों ही बातें उनके हर चलन से देखने में आएंगी। कौन सी चार बातें? एक है निर्माणता, माना जितना बालक और मालिकपन का बैलेंस होगा तो आत्मा के अंदर उतनी ही निर्माणता होगी। उसके साथ साथ निरहंकारी, निरहंकारिता भी होगी। और तीसरा निर्माण, माना क्रिएटिव माइंड, कुछ नया करने की भावना, नई नई सेवाओं की प्लानिंग, ये भी होगी। और साथ साथ प्रेम स्वरूप, माना सबके साथ प्रेम प्यार से चलने वाला, सबके साथ प्रेम की भावना। तो ये चार बातें उस आत्मा के अंदर देखने में आएंगी। तो बाबा कहते हैं अगर चारों में से कोई भी कम है तो कुछ स्टेज की कमी है। तो इसलिए हमें अपनी स्थिति को ऊंच बनाना है तो मालिक और बालकपन का पूरा बैलेंस चाहिए। ओम शांति।